जितेंदर आवाट, मुर्दाबाद, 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 मुर्दाब नहीं लिए यह सारी जानकारिया उनको नहीं है तो इंशालों ताले इस गुस्ता के खिलाफ हम लोग आने कल कमिशनर सर से भी मिलेंगे कोई कुरूरता नहीं बलकि उनके इतना इमांदार दिंदार और नेक बाश्चा कोई भी न था ना बन सकेगा इंशालला और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम साब को बता दे कि आज एमाईयम पार्टी के तमाम कार्यकरता जो है वह बाबा साब हिम राओ अमेटकर चौक पर यानि पुली स्टेशन के बाजू में ही यह चौक है और यहां पर विरोध परदर्शन कर रहे थे दरसल इनका विरोध करानी की मांग की गई थे हलाकि दर जिन्ना होने की वज़े से जो है मायम के सैब पठान अपने तमाम कार्यकरता के साथ महिला कार्यकरता और सभी लोग मेटकर चौक पर बैठकर प्रोटेस्ट कर रहे थे और जो है जितेंद्रवाट की तस्वीर पर जो है कालिक पूती जाने लगी वैसे ही मुम्रा पूलिस जो है आप पर पहुँचे शीनियर प्याई अशो कडलक खुद पहुचे और तस्वीर जो है उनसे छीनी गई जो प्रोटेस्ट कर रहे थे जो लोग उन सभी लोगों को मुम्रा पुलिस इस्टेशन लेकर आया गया और इसी जानकारी मायम के कारकरताओं ने दिये कि वहराल उनसे कहा गया है कि आप वरिष्ट अधिकारी जो पुलिस के हैं उनसे मुलाकात करिए अगर वहां से उन्हें निर्देश मिलता है तो वह फाइयार दर्च करेंगे लेकि आम आदमी पार्टी के लोग भी इसमें शामिल हुए थे इन लोगों ने इस प्रोटेस्ट के बाद क्या कुछ कहा है मीडिया से बात्चित करते हुए आपको सुना देखिए कि मैं आपको बताओं कि जब हम लोगों ने कचरे के लिए प्रोटेस्ट किया था हमको वहां रो प्रोटेस्ट करेंगे और जैसा बाबा साहिए जिससे उनको अईसा रागरा है कि शेर का मावल खराब हो सकता है कुछ इस वज़े से उनने हमसे रिक्वेश्ट की है कि आप प्रोटेस्ट को अभी रोग दो आप कमिशनर सर के पास जाकर अपनी बात करो अगर वहां से हमको डिरेक्शन आ गया तो हम एफाइल ले लेंगे तो इंशाड़ों ताले इस गुस्ता के खिलाफ हम लोग याने कल सब्सक्राइब मेरे कॉंटेक्ट में थे और बहुत से एंजयों के लोग मेरे कांटेक्ट में थे यह एक बड़ा धर्ना हो जाता उसको पहले रोग दिया अपनाला इसके खिलाफ हाइफ करवाइब हम जाएगे कल कमिशनर सर से मिलेंगे और इसकार न हमें है is नोटीस वगहरा दिया गया है कि आपने नोटीस तो अभी हम रिक्वेस्ट किया उन्होंने तो अभी जिसाब से आज सहेब बाई जावेद बाई इन्शाला हम लोग कमिश्टर के पास जाएंगा उन्होंने कहा कि मतला अगर वहां से हमें पर्मिशन मिलता है तो मैं यहां पर आप लोगों ने भी इसमें शामिल हुए क्या कहेंगे देखिए हमारे अउलिया अल्ला हमारे बुजूर्गों के से बढ़के कोई भी पार्टी हमारे लिए नहीं है ना हमारी जाती सक्सियत है तो इस वक्त कोई भी मुम्रा का जो भी जो सच्मुच इतिहास पढ़ा होगा यहां के MLA डॉक्टर जितेंदर आवाड के जैसा गलत इतिहास नहीं पढ़ा होगा जैसा उन्होंने पढ़ा है जिसमें उन्होंने अभी तक जितनी किताबे पढ़ी है और जो भी जानकारी हासिल की है अपना आज भी लोग देख रहे हैं वो अखंड भारत वो बना चुके हैं एकोनोमी GDP किस रेट पे थी उस वक्त उसनी कभी न हुई न हो सकेगी तो यह सब गलत वो किया गया है उन्होंने बहुत ही मांदारी और बहुत ही परहेजगारी से टोपी बुनकर और कुरान के कि उस वक्त मुसल्मान भी जो मुल्क के थे वो भी जकात के तोर पे जकात देते थे जो बैतुलमाल में जाता था और वही नॉन मुसलिम पे क्योंकि जकात नहीं आयद होती है तो वो जिजिया के तोर पे रकम देते थे वो भी बैतुलमाल में जाती थी और वो सभी धर्मो के लोगों के विकास के लिए फलाव बैबूत के लिए इस्तेमाल होती थी वह किसी पर कोई जबरन नहीं था लोग खुशी से देते थे कि ये बैतुल माल में जाता और बैतुल माल देश के विकास के लिए अखंड भारत बनाने के लिए देश के हित में लड़ने के लिए इस पूरे मामले को लेकर एक तरह से माफी की भी बात चल लेए तो इस पर चाहिआ देखए माफी तो जिदिन्ना रवार जी को पूरे मुमरा शहर से मांगना चाहिए और उनकी जो डिगरी की बात है घृट यू ही अलूँआ के पास जाएंगे इंचाल्ला और अगर कमिश्टर भी नहीं उस पर सुनाई करेंगे तो हम कोट में जाएंगे और जरूर करेंगे अधियुक्त